हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू प्रोग्रामिंग बाइक सुक्राइब क्लास्स तूदेश टॉपिक इस इंट्रोड़क्शन अप्सी प्रोग्रामिंग कंप्ले टॉपिक हिंदी और इंग्लिस में होगा तो लेट्स बीगन तो पहले समझते हैं कि सी क्या होती है अची जो एक प्रोग्रामिंग लेंग वो होती क्या है इस बाग को पहले समझेंगे C is a high-level structured oriented programming language used in journal purpose programming developed by Dennis Rattachy at AT&T Bell Labs the USA between 1969 and 1973 अची जो है वो एक high-level structured oriented programming language है जो एक general programming language की रूप में इप्योग की जाती है बैने स्रेटेजी के ड़ारा AT&T Bell Labs में USA में 1979 और 1973 के बीच में डवलप की गई कुछ facts समझते हैं जो कि C programming languages के बारे में हैं तो उसमें जो पहला fact है वो है कि 1988 अमेरिकन नेशनल स्टेंडर्ड इंस्टिट्यूट ए एन एस आई एड फॉर्मिलाइस दसी लेंगेज सेकेंड है निकी उनीस सो अठासी में ने सी लेंगेज से परिचित करवाया सेकेंड है सिवाज इन्वेंट टो राइट यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम सी को इन्वेंट किया गया यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को लिखने के लिए थर्ड है सी इजए सक्सेसर और बेसिक कंबाइड प्रोग्रामिंग लेंग इस बीएल काल्ड बी लिंगर रिनेक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पी पी एजपी और रिप्रेटिंग सी लेंगर में लिखे गया है तो कुछ facts को हमने समसा अब हम समझते हैं कि uses क्या हैं C programming language के तो in the beginning नहीं कि शुरुवाती में C was developing for use for developing system applications system applications को develop करने के लिए C programming language का use किया जाता था तो उनमें से कुछ applications को हम समस्कते हैं जो कि है database system ठीक है जिसमें data को store करते हैं वो database system create करने के लिए C language का use किया जाता है language interpreter के रुख को बनाने के लिए C language का ही हम प्योग करते हैं compilers और assemblers को develop करने के लिए भी हम C language का ब्योग करते हैं operating system as the window operating system are made in C programming language network drivers को बनाने के लिए develop करने के लिए C programming language और word processor के लिए भी हम C programming language का use करते हैं तो हमने आपर समझा कि use क्या है C programming language का अब समझते हैं C इतनी popular क्यों है कि कई कारण है उनको हम देखते हैं कि जो हमारा first reason है वो है one of the early programming language गपर पहले programming language थी second है is the best programming language to learn quickly यह best programming language चीज़ को जल्दी सीखने के लिए programming language जिसमें तो यह बहुत best programming language है third है हमारा C language is reliable reliable भी अगयावील यह रिलाइबल है शिंपल है और आसान है उप्योग करने में फोर्थ है C लैंगाज इस ट्रॉक्चर्ड लेंगेज इस ट्रॉक्चर लेंगेज था चुर्ड लेंगेज से फिर है to add C programming in their courseware, अब उन्योर्सिटी इसे add करना जाते है एपने courseware, फीचर क्या है आभि हम यह समझते हैं कि फीचर क्या होता है C programming language का, तो features of C programming language, C फस्त है हमारा, C is a robust language with a rich set of built in function and operator, C जो है वो robust language है एक अपने rich set of library के साथ, तो उसके functions के साथ उसके पास अपनी एक खुद की बहुत बड़ी लाइबरेडी है functions की और operators की program written in C are efficient and fast जो program C में लिखे जाते हैं वो efficient होते हैं और fast होते हैं C is highly portable वो portable है programs once written in C अगर हम एक बार program को C में लिखते हैं तो run करवा सकते हैं किसी भी machine पर इसमें थोड़ा सा बदलाव लाके या किसी भी तरीके का बदलाव ना करके C is a collection of C library functions we can also create our function add to the function it C is easily extensible तो हमने इसके व्योंको समसाफ हम advantage समझते हैं कि advantage का है C language की तो जो पहली advantage है C language की वो है कि C is the building block for many other programming languages C जो है वो एक block को build करती है जो कि other programming languages करती है second है programs return C are highly portable नहीं कि जो program C में लिखे साते हैं highly portable होता है third है हमारा several standard function are there इसमें कुछ standard function है जैसे like inbuilt function है इसमें बहुत ही important role है standard function है that can be used for developing programs इसको उप्योगम करते हैं program को tablet करने में फुर्थ है C programs are collection of C library functions and it is easy to add own function to the C library फिर्थ है हमारा दा modular structure makes code debugging, maintenance and testing easier इसे आसां इसे test किया सकता है, debug किया है, maintain किया दो आप हम disadvantage समझते हैं इसमें advantage को समझा, अब disadvantage को समझते हैं यह और किस्ट पॉइंट है इसे सी में किसी भी प्रकार का name space को कोई भी concept नहीं है as like that कि आप कुछ भी लिख रहा है अगर आप name space डालके भी लिखते हैं तो इसे combine करके ही लिखेगा और पे name space को कोई native mind नहीं है थर्ड है हमारा c does not provide binding और वरेपिंग अप अप डेटा इन्हें single unit c हमें नहीं provide करता है डेटा को bind करना वरेप करना एक single unit में तो यह हमें यह फिसट पॉइट नहीं करता है फूर्थ है हमारा c does not provide constructor और deconstructor तो अगर आपको लगा कि थोड़ा भी वीडियो helpful था आपको सी के introduction के reform में तो इस वीडियो को like करें comment share करें अपने दोस्तों के साथ और अगर को समझ में नहीं आया है या किसी और टॉपिक पर चाहते है इसका next topic चाहते है तो subscribe करें इस चैनल को तो समझ में तो comment करें इस चैनल के लिये don't forget to subscribe now this channel for more video related to this subject this topic for more information related to this subject thanks for watching and don't forget to subscribe now this channel thank you